आज की वीडियो में हम जानेंगे कैल्सियम की तीन जबरदस्ट टैबलेट के बारे में ये सभी फेमस टैबलेट है जो आपको करीब करीब सभी मेडिकल स्टोर पर इजिली मिल जाएगी और इन टैबलेट का आपको रिजल्ट भी बहुत अच्छा देखने को मिलेगा तो complete जानकारी लेंगे इन तीनो टैबलेट के बारे में कैसे यूज की जाती है कौन सी कंडिशन में यूज करते हैं और डोज कैसे लेनी है और किनकिन बातों को ध्यान में रखते हुए इन टैबलेट को यूज किया जाता है ये सबी बाते आज हम इस वीडियो में किलियर करेंगे तो वीडियो का आप एंट तक जुरूर देखे और चैनल को भी जुरूर सब्सक्राइब कर ले ताकि इसी तरह की नोलिजिबल वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम जानेंगे सिपकेल 500MG टैबलेट के बारे में सिपकेल बहुत अच्छी टैबलेट है जो करीब करीब आपको सभी मेडिकल स्टोर पर इजीली मिल जाएगी और सिपला कंपनी के दुआरा ये टैबलेट बनाए जाती है पंदरा टैबलेट के इस्ट्रिफ होती है जिसका MRP 86 रुपिय होता है और इसके इंग्रिडेंट्स की बात करें तो इसमें आपको कैल्सियम मिल जाएगा जो की विटामिन D3 के साथ है अब हम जानेंगे इस टैबलेट के बेनफिट के बारे में सिपकेल 500MG टैबलेट को बॉन्स को स्ट्रॉंग और ओस्ट्यूपरेसिस को प्रिवेंट करने के लिए यूज कह जाता है मतलब कि अगर किसी परसन की हड्डिया कमजोर है किसी बिमारी के चलते या बढ़ती एज के इसाब से हो जाती है हड्डियों से कड़कड के आवा जाती है उठते बैठते कमजोर हड्डिया होनी की वज़े से जोइंट में घुटने में हाथ पेरों में दर्द रहता है पेट में दर्द होना सरीड जुका सा रहना कमजोरी महसूस होना जल्दी से ठक जाना इस तरह की समस्या हो जाती है तो ऐसी कंडिशन में सिपकेल टैबलेट यूज की जाती है सिपकेल बहुत अच्छी टैबलेट है जो खड़्डियों को काफी अच्छे से स्ट्रोंग करती है और ओस्ट्यो परेसिस बिमारे से बचाती है इस टैबलेट का बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है और केलसियम की बात करे तो ये हमारी बोड़ी के लिए बहुत इंपोटेंट होता है केलसियम बोन्स को हेल्थी बनाता है नर्व सेल और मसल्स के लिए भी बहुत फाइदेबंद होता है जिससे डेली के कामकास करने में हेल्प मिलती है और ये विटामिन D3 की डेफिसियंसी को भी दूर करती है इसमें भी आपको हड्डियों, जोडों में दर्द, हैर, फोल, थकान इस तरह के समस्या देखने को मिलती है तो ऐसी कंडिसन को भी ये टेबलेट इजी तरीके से दूर करती है हट्डियों को मजबूत करने के शिपकेल टेबलेट का अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है तो ये थे इसके कुछ बेनेफिट अब बात करते हैं डोस के बारे में डोस की बात करें तो एक टेबलेट रोजाना खाने के बात लेनी है और प्रिगनेट लेडी को एक टेबलेट दो पेर में खाने के बात लेने के सलाह दे जाती है बाकि आप अपने डोक्टर से भी कंसर्ट करके यूज़ कर सकते हैं तो यह थे इसकी कुछ डोस अब हम जानेंगे प्रिकेशन्स यानि सावधानिया अगर आपको किडनी या फिर बलड कैंसर या फिर एलर्जी की प्रोबलम है तो ऐसे में आप इस टैबलेट को ना यूज़ करें क्यूंकि ऐसी कंडिशन में साइड इफेक्ट आ जाते हैं ऐसे में आप डोक्टर से कंसर्ट करके यूज़ करें और इस टैबलेट को आप ओवर डोज में ना यूज़ करें जितना डोज आपको बताया जाता है उससे उपर ना ले और किसी भी मेडिशीन को यूज करने से पहले एक बार उसकी एक्सपारी चेक कर ले अब हम जानेंगे इसके side effect के बारे में common side effect की बात करे दो constipation, vomiting, nausea, luge of hepatite, bone pain इस तरह का common side effect एक आद परसन को आ जाता है अब हम जानेंगे cell call 500 mg टैबलेट के बारे में cell call भी बहुत famous और effective टैबलेट है इस टैबलेट का भी बहुत effective result देखने को मिलता है और ये टैबलेट torrent company के दुआरा बनाए जाती है 15 टैबलेट की स्ट्रिप होती है जिसका MRP 119 रुपिय होता है और इसमें भी आपको कैलसिम के साथ विटामिन D3 देखने को मिल जाएगा अब हम जानेंगे इस टैबलेट के benefit के बारे में cell call टैबलेट को भी हड्डियों को मजबूत करने के लिए यूज किया जाता है और इस टैबलेट का सिपकाल टैबलेट से भी अच्छा result देखने को मिलता है सिपकाल टैबलेट भी अपनी जगह ठीक है लेकिन cell call टैबलेट का बहुत ज़्यादा effective result देखने को मिलता है अगर आपकी हड्डिया कमजोर है हड्डियों से कड़कड के आवा जाती है हाथ पैरों में, जोइंट में, कैलसिम की ज़िसे दर्द रहता है तो उसमें ये टैबलेट आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदिमन होने वाली है इस टैबलेट से आपको बहुत अच्छा result देखने को मिलेगा और इसके अलावा ओस्टोप्रेसिस, डेंटर प्रोबलम, विटामिन D3 की डेफिसेंसी इस तरह की समस्या में भी इस टैबलेट का अच्छा खासा रिस्पोंस देखने को मिलता है और ये प्रिगनेट ब्रेस फेडिंग लेडी इनके लिए भी बहुत ज़्यादा फाइदे मन्द होती है तो यह थे इसके कुछ बेनेफिट अब बात करते हैं डोस के बारे में डोस एक टैबलेट खाने के बात लेने की सलाह दे जाती है बाकि आप अपने डोक्टर से भी कंसर्ट करके यूज़ कर सकते हैं अब हम जानेंगे इस टैबलेट के प्रिकेशन्स यानि सावधानिया इस टैबलेट को आप ओवर डोज में ना यूज़ करे और किसी भी मेडिसीन को यूज़ करने से पहले एक बार उसके एकस्पारी चेक कर ले अब हम जानेंगे साइड इफेक्ट के बारे में कॉमन साइड इफेक्ट की बात करे तो वही कॉंस्टिपेशन, वोमिटिंग, नोजिया, लूजो फेपेटाइट इस तरह का कॉमन साइड इफेक्ट एक हाथ परसन को आ जाता है जो एक दो दिन में ठीक हो जाते है अब हम जानेंगे ओस्टियो कैलसियम टैबलेट के बारे में ये एक OTC टैबलेट है जो आपको सभी मेडिकल स्टोर पर इजेली मिल जाएगी और गलेक्स्टो कमपनी के दोरा ये टैबलेट बनाए जाती है 60 टैबलेट के इसकी एक डिब्बी होती है जिसका MRP 147 रुपिय होता है और इसमें आपको कैलसियम, विटामिन D3 और फासफुरस इस तरह का इंग्रिडेंट्स देखने को मिल जाएगा अब हम जानेंगे इस टैबलेट के बेनिफिट के बारे में वोस्टो कैलसियम टैबलेट को भी बोन्स को स्ट्रोंग करने के लिए यूज किया जाता है ये हमारी हड़ियों को दातों को बहुत अच्छे से मजबूत कर हेल्थी बनाती है और इस टैबलेट का भी बहुत इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलता है गलेक्सो कमपनी इस टैबलेट को बनाती है जो की एक स्टेंडर कमपनी है और इस टैबलेट को बच्चे बड़े सभी आराम से यूज कर सकते है इस टेबलेट का बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है डोक्टर दुआरा भी इस टेबलेट को प्रिसकाइब किया जाता है अब हम जानेंगे इसकी डोस के बारे में इस टेबलेट को भी एक टेबलेट रोजाना लेने की सिलाह दे जाती है और ये चेबल टेबलेट होती है इसे आप पानी के साथ ना निकले इसे आप चबा कर खाए और पानी पी ले ऐसे आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा और छे साल से नीचे इस टेबलेट को ना यूज़ करे तो ये ते इसकी कुछ डोस अब हम जानेंगे प्रिकेशन्स यानि साथ दानिया इसे भी आप ओवर डोज में ना ले और किसी भी मेडिशीन को यूज़ करने से पहले एक बार उसकी एकस्पारी चेक कर ले अब हम जानेंगे साइड इफेक्ट के बारे में साइड इफेक्ट की बात करें तो वही कॉंस्टिपेशन, नोजिया, वोमिटिंग, इस्टमक, एपसेट इस तरह का कॉमर साइड इफेक्ट एकाथ परसन को आ जाता है जो एक दो दिन में ठीक हो जाते है उम्मीद करता हूँ पूरी जानकारी आपकी समझ में आ गई होगी तो ये थी कैलसियम की तीन जबरदस टैबलेट जिसके बारे में मैंने आपको काफी अच्छे से बता दिया है इसी तरह की नोलिजिबल वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं